नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आलोक। तो आज जो वीडियो लेकर आया हूं बड़ा मजेदार वीडियो है यार। टाइटल है शाहिद अफरीदी ज़ायनिस्ट है, मतलब कि वो ज्यूज के ग्रुप में है क्या? शाहिद अफरीदी के बारे में, पाकिस्तानी क्रिकेटर, कट्टर मुसलमान, जिसने दानिश कनेरिया को तक को नहीं छोड़ा अपनी टीम में कि तेरे साथ खाना नहीं खाऊंगा और ये नहीं करूंगा वो नहीं करूंगा, तू हिंदू है और ये है वो, और वो यहूदियों के साथ। भाई ये तो बड़ा गजब मामला लग रहा है, पता नहीं क्या हारिस भाई लेकर आए हैं यार, चलो देखते हैं।
और एक बड़ी मजे की खबर आई है पाकिस्तान के क्रिकेटरों के हवाले से। अभी एक हारिस रऊफ की भी खबर थी, उसके ऊपर मैंने वीडियो नहीं बनाई, इरेलेवेंट टॉपिक था। और दूसरा वर्ल्ड कप से ऑब्वियसली निकल गए हैं तो इनके पास कुछ है नहीं, लेकिन एक हमारे बहुत बड़े क्रिकेटर हैं शाहिद खान अफरीदी साहिब, इन्होंने ये इंग्लैंड में कहीं पे थे, मैनचेस्टर में कहीं पे गुजर रहे थे, तो रास्ते में इनको कुछ गोरे नजर आए जिन्होंने बहुत सारे प्लेकार्ड्स उठाए हुए थे रिलीज द हॉस्टेजेस के। तो पता नहीं शायद इनको अंग्रेजी पढ़नी नहीं आती या इनको कुछ समझ नहीं आता कि इसका क्या मतलब हो सकता है, तो इन्होंने कुछ एक फोटो खिंचवा ली। तो ये फोटो देखिए, ये है वो फोटो। वो असल में फ्रेंड्स ऑफ इसराइल के नाम से ये ग्रुप है और आप देख सकते हैं कि इन्होंने फोटोएं उठाई हुई हैं, bring home bring them home now, जो बड़ी मशहूर कैंपेन है। लेकिन शाहिद अफरीदी ने फोटो खिंचवा ली, फोटो वायरल हो गई और इन्होंने कहा कि ऑब्वियसली ये ट्वीट है, 1.8 मिलियन व्यूज हुए हैं इसके, और इन्होंने इसको कहा कि देखो जी इन्होंने सपोर्ट ऑफर किया। अब जरा इसको देखा जाए सिर्फ ऑन पेपर, सिर्फ भूल जाएं आप मुसलमान हैं यहूदी हैं क्या हैं, भूल जाएं सर। इसमें ये वो बच्चे की एक फोटो है, ये नीचे आप देखें, किडनैप, ये एक साल का भी नहीं था बच्चा जब इसको उठाया गया था। तो ये सिर्फ ये कह रहे हैं कि बच्चों को यहाँ पे ले आओ, उन्होंने कोई गाजा के लोगों के लिए कोई गलत बात नहीं की। आप कोई जो फलस्तीन में जो बेचारे निहत्थे बेगुनाह लोग मारे जा रहे हैं, कोई उनके खिलाफ बात नहीं हो रही। लेकिन ये कल्चर देखें कैसा है कि शाहिद अफरीदी ने उस वक्त तो फोटो खिंचवा ली, मेरा ख्याल जाहिर बात है शाहिद अफरीदी ने कोई बात शायद पता नहीं की है या नहीं की, I don't know, लेकिन ये तस्वीर वायरल हो गई। और सिर्फ ये कहना कि जो पकड़ के लेके गए हुए हैं, जिन हॉस्टेजेस को ले गए किडनैप करके, उनके साथ तुमने कैसे, उनकी वापस आने का मुतालबा कैसे कर लिया तुमने? क्या लोग हैं ये? ये कह रहे हैं कि तुमने ये मुतालबा कैसे कर लिया कि जो अगवा हुए हैं। अगेन मैं ये कह दूं, ये लोग ये नहीं कह रहे कि गजा में और लोग मारो या उनको खाना ना दो, एड बंद कर दो, ऐसी कोई बात नहीं हो रही। सिर्फ यहाँ पे ये बात हो रही है कि जो बच्चे उठा के जो लोग अगवा किए हैं उनको वापस कर दो, हॉस्टेजेस। इसमें क्या गलत बात है? तो इसके ऊपर ये पागल हो गए। और ये देखें लानती स्पॉटेड, और इसको अफरीदी को खूब ट्रोल किया गया कि शाहिद अफरीदी हमेशा, और ये सारे यूथ ही हैं असल में, क्योंकि शाहिद अफरीदी ने इमरान खान के हवाले से कोई बात कर दी थी आज कुछ अर्सा पहले, तो तब से यूथ ये शाहिद अफरीदी को गालियां दे रहे हैं। तो बहरहाल शाहिद अफरीदी पाकिस्तान में रहते हैं, पाकिस्तानी मोमिन है, तो इन्होंने कहा ओहो ये क्या हो गया, पीआर प्रॉब्लम हो गई, ये रोशन एम साले जो फाइव पिलॉक्स वाला जो आदमी है, इन्होंने भी उठा लिया इसको, शोर मचाना शुरू कर दिया कि ये क्या हो गया। तो बहरहाल इन्होंने क्लैरिफिकेशन दी कि शाहिद अफरीदी हमारे पास खुद आया, हमें उन्होंने बताया कि मैं अभी न्यूयॉर्क में था, टी ट्वेंटी कर रहा था और ये फोटो उन्होंने खुद खींची। He knew what he was doing. अब शाहिद अफरीदी ने कह दिया है कि नहीं भाई, मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं है। जरा उनकी शाहिद अफरीदी के साथ ट्वीट भी आपको दिखा देता हूँ। शाहिद अफरीदी ने जब देखा कि लोग गर्म हो गए हैं तो शाहिद अफरीदी ने कहा कि इमेजिन करो कि तुम मैनचेस्टर में, यूके में ऐसे ही पैदल चल रहे हो और रास्ते में सो कॉल्ड फैंस तुम्हें आते हैं और वो कहते हैं कि हमारी सेल्फी खींच लो, तो आप उनके साथ अपनी सेल्फी खींच लेते हैं और वो फिर बाद में अपलोड कर देते हैं और फिर वो जायनिज्म की इंडोर्समेंट हो जाती है। इसमें जायनिज्म की इंडोर्समेंट क्या? बच्चों का मांगना कि जो हॉस्टेजेस है, बच्चे छोड़ दें, वैसे हॉस्टेज एक बच्चा है इसमें, हॉस्टेजेस को छुड़वा दो, इसमें क्या गलत बात है? इसमें जायनिज्म, यहूदियत, इस्लामियत कहाँ से आ गई? या तो कहा जा रहा हो ना कि गजा के लोगों को और मारो या कोई उनके हवाले से गलत बात हो रही हो तो आप कहेंगे। यहाँ पर तो सिर्फ ये कहा जा रहा है कि हॉस्टेजेस को छोड़ दो। एनीवे, तो और इन्होंने कहा कि जी अनबिलीवेबल, ये इन्होंने अपलोड कर दिया मेरी मर्जी के खिलाफ, इनोसेंट बच्चे मर रहे हैं, लोग मर रहे हैं गजा में, फलस्तीन में, जो मेरा दिल टूटता है, मेरी इस तस्वीर फोटो के साथ कोई एसोसिएशन नहीं है जो मैनचेस्टर में शेयर हुई है, ये मेरी कोई सपोर्ट नहीं शो करता, where human lives are at stake, I take pictures with fan, मैं हर वक्त लोग मेरे से फैंस मेरे से तस्वीर खिंचवाते हैं तो मैं तस्वीर खिंचवा लेता हूँ, तो बस दैट्स इट। ये इन्होंने बयान दिया। जाहिर बात अब लोग गर्म हो गए इनके ऊपर। तो इमेजिन करें कि ये कैसा मुआशरा है। हाउ अबाउट अगर मैं आपको ये कहूं कि शाहिद अफरीदी ये भी कह सकता था, अगर थोड़ा जिगरा होता है इसके अंदर, ये भी कह सकता था शाहिद अफरीदी कि फलस्तीन में जो लोग मर रहे हैं गलत हो रहा है, मैं इसकी सख्त मजम्मत करता हूं, मैं डिमांड करता हूं सीज फायर का, मैं डिमांड करता हूं और मैं ये कहता हूं कि नेतन्याहू एक ईवल रिजीम है, ये इसराइल की रिजीम जो है बड़ा जुल्म कर रही है निहत्थे मुसलमानों पे, लेकिन मैं साथ ये भी चाहता हूं कि जो उठा के लेके गए हॉस्टेजेस को उनको भी छुड़वाना चाहिए। परफेक्टली बैलेंस स्टेटमेंट है, लेकिन ये मुआशरा बैलेंस नहीं है। यही तो हम आपको बताते हैं। वो एक फॉलो करता था, हमारे यहाँ पे भी आता होता।
शाहिद अफरीदी कर नहीं सकता, अगर उसके मन में भी होगा ना, वैसे तो उसके मन में नहीं होगा हारिस भाई, वो कह नहीं सकता ऐसे। वो भी उन लोगों में से है जो जायज ठहराता होगा सात अक्टूबर को क्या हुआ। यही फर्क है एक रेडिकल मुसलमान की सोच में और एक आम इंसान की सोच में। मैं कहता हूं कि फिलिस्तीन में जो निर्दोष मारे जा रहे हैं वो गलत है, वो गलत है। फिलिस्तीन के मासूमों को नहीं मारा जाना चाहिए। इजराइल गलत कर रहा है अगर फिलिस्तीन में मासूम मर रहे हैं तो। हाँ, हमास वालों को मार रहा है, बिल्कुल अब मैं सपोर्ट करता हूं हमास वालों को मारो, लेकिन जो बच्चे मर रहे हैं, जो मासूम लोग मर रहे हैं, जिनका इस वॉर से कोई मतलब नहीं है, वो गलत है। लेकिन साथ में मैं ये भी कहता हूं कि जो छह छह महीने के बच्चों को भूना गया माइक्रोवेव ओवन में डाल के, वो भी गलत है। जो सात अक्टूबर को पंद्रह सौ इजरायली मारे गए, वो भी गलत है। और जो इस वक्त होस्टेज बने हुए हैं, जो अपहरण करके रखे गए हैं, उनको भी वापस लाना चाहिए। जो होस्टेज बने हैं वो भी गलत है।
लेकिन एक रेडिकल मुसलमान क्या करेगा, नहीं नहीं सात अक्टूबर को जो मैं उस पर नहीं बोलूंगा, आई आई सपोर्ट। वो ये कहेगा कि नहीं वो तो बदले में की गई कार्रवाई है। तो फिर बदले में तो इसराइल भी कर रहा है, आपने उनके पंद्रह सौ को मारा, उन्होंने आपके चालीस हजार को मारा। जिसके पास ताकत है वो मार रहा है, जिस दिन आपके पास ताकत होगी आप उसको उड़ा देना। जो आप लोग कहते हो उसके मुताबिक तो यही है। लेकिन अगर कोई मुसलमान ये कहता है कि नहीं भाई जो सात अक्टूबर को मासूम मारे गए इसराइल में वो भी गलत है, और जो फिलिस्तीन में मारे जा रहे वो भी गलत है, ये एक इंसान की स्टेटमेंट है। लेकिन रेडिकल इस्लामिस्ट की स्टेटमेंट ये नहीं हो सकती। वो साफ कहेगा कि नहीं नहीं जी, हम तो एक तरफा देखेंगे, हम अपनी कौम के बारे में देखेंगे, हम दुनिया जाए भाड़ में, दुनिया जाए मर जाए, उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन उसकी टेक्नोलॉजी आप यूज करेंगे, उसका भेजा हुआ खाना आप खाएंगे, है कि नहीं, उसका डॉलर का इस्तेमाल करेंगे, तब भी उसके खिलाफ जाएंगे। तभी तो प्रॉब्लम बढ़ रही है। और प्रॉब्लम बढ़ क्या रही है, प्रॉब्लम एक्सपोज हो गई है। और प्रॉब्लम जब एक्सपोज हो जाती है तो उसका सॉल्यूशन निकालने लगता है। और सॉल्यूशंस आप सबको पता है कि आ रहे हैं पूरी दुनिया में, धीरे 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 सॉल्यूशंस निकल रहे हैं ना, हर देश निकाल रहा है धीरे धीरे। बस
था डॉक्टर ना पाकिस्तानी, बड़ा मुझे अफसोस हुआ कि जब ये शुरू में, जब ये वॉर शुरू हुई तो बहुत सारे जो यहूदी वेस्ट के मुल्कों में रहते हैं वहां पे उन्होंने पोस्टर्स लगवाने शुरू कर दिए सड़कों पे ना कि release the hostages, release the hostages के। तो कुछ लोग ना उसको फाड़ देते थे, यही मोमिनीन बदतमीज लोग। एक तरफ ये रोते हैं कि वो फलस्तीन में बड़े बंदे मार गए, लेकिन यहूदियों को जो उठा के लेके गए मारते, उस पर चुप भी नहीं रहते, उस पर शो करते हैं कि हाँ इनको मरना चाहिए। अगर कोई ये कहे कि इसराइल सात अक्टूबर को जो हुआ वो गलत हुआ, ये कह दो, कहने में क्या है, कह ही दो, हॉस्टेजेस लेके गए इनको छोड़ दो, बस यही कहना। इसका मतलब ये नहीं है कि तुम ये कह रहे हो कि गजा में जो हो रहा है, जो लोग मर रहे हैं वो, वो ठीक है। तो उन्होंने वो पोस्टर उतारना शुरू कर दिए, यानी आप ये कह रहे हो कि उनको ना, ना छोड़ो, हॉस्टेजेस को ना छोड़ो, और ये इनके दिलों के अंदर यही बात है। तो वो ना, ना पाकिस्तानी ने मुझे ब्लॉक कर दिया उसके ऊपर। मैंने उसको कहा, मैंने कहा ये क्या कर रहे हो, हॉस्टेजेस की बात हो रही है। तो ये इतने पागल लोग हैं, ये हमें मोरालिटी का लेक्चर देते हैं। या तो अगर हो ना दूसरी तरफ के भी कई जो हैं सख्त कट्टर किस्म के यहूदी हैं, वो, वो कहते हैं इनको मारो और उनकी एड रोक देते हैं बेचारे गजा के लोग। ये उस एक्सट्रीम के लोग हैं, अपनी साइड के उस एक्सट्रीम के लोग हैं, बैलेंस के लोग नहीं है। या तो मेरे जैसा कोई बंदा ये कहना हाँ हाँ बड़ा अच्छा हो रहा है, गजा के लोग मर रहे हैं और मारो और मारो, फिर आप कहे वो तुम तुम कैसे किसी को लेक्चर दे सकते हो रिलीज द हॉस्टेजेस को इंडोर्स ना करने पे। लेकिन ऐसी बात नहीं है, ये खुल
ये वैलिड पॉइंट है, ये बहुत वैलिड पॉइंट है हारिस भाई, कि आप समझो आपको बैलेंस करना पड़ेगा। देखो सिचुएशन ना एक ही जैसी है, आप कह रहे हो कि हमने बदले की कार्रवाई में मारा, वो कह रहे हैं कि हमने भी बदले की कार्रवाई में मारा, तो दोनों सही है फिर। और नहीं तो फिर कहो कि नहीं जो सात अक्टूबर को हुआ वो भी गलत था, और आज जो इसराइल अगर हमास को छोड़ के बाकी लोगों को मार रहा है वो भी गलत है।
हमास का तो मारेगा, हमास को तो छोड़ेगा नहीं, और मैं भी सपोर्ट में हूं। आतंकवादी कहीं भी हो, वो चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे भारत में हो, चाहे हमास के रूप में छुपा हो, चाहे हिजबुल्लाह हो, चाहे कहीं हो, मरना तो है भाई तुझे, ये बात तय है। हाँ, मासूम लोगों की जान नहीं जानी चाहिए, निर्दोष लोगों की जान नहीं जानी चाहिए। जो बेचारे अपने लिए दो वक्त की रोटी का जुगाड़ कर रहे हैं, उनको फिलिस्तीन गाजा से कोई मतलब नहीं है, उनको इसराइल हमास से कोई मतलब नहीं है, वो क्या करेंगे बेचारे? फिलिस्तीन के भीतर भी तो रिवोल्ट हो रहा है ना हमास के खिलाफ, गाजा के भीतर भी रिवोल्ट हो रहा है ना हमास के खिलाफ। क्यों हो रहा है? क्योंकि कुछ लोगों की वजह से पूरी जो जनता है वहां की वो तबाह हो रही है।
बल्कि हम जो गजा में जो लोग मर रहे हैं उसको भी कंडेम मैं करता हूँ। पैंतीस हजार हमास का फिगर है, तकरीबन बीस हजार सिविलियंस मरे हैं, बाकी पंद्रह हजार दहशतगर्द मरे हैं हमास के, तो उसको भी बीच में मार देते हैं। उनके ऑफिशियल फिगर के मुताबिक अभी तक एक भी हमास का दहशतगर्द नहीं मरा। पैंतीस हजार का जो नंबर ये देते हैं ना, एक भी अभी तक हमास का बंदा नहीं मरा, सारे सिविलियंस मरे। पर एनीवे दैट्स अनदर टॉपिक। तो ये इनकी प्रायोरिटीज है कि आप ये भी नहीं कह सकते कि रिलीज द हॉस्टेजेस। अब बहरहाल शाहिद अफरीदी ने तो कह दिया ना कि मुझे पता नहीं चला, मैं तो समझा फैन है इसलिए मैंने फोटो खींच ली। मैंने आपको फोटो दिखाई है कि फोटो में आप देख सकते हैं कि साफ नजर आ रहा है कि उन्होंने ये इर्द गिर्द पीछे भी हैं हॉस्टेजेस के ना, उठाए हुए हैं इन्होंने। ये मिरर्ड इमेज है इसलिए थोड़ा उल्टा है, ये अंग्रेजी के अंदर ही लिखा हुआ है ये किडनैप वगैरह, तो शाहिद अफरीदी को नजर नहीं आया होगा। मैं बताता हूँ हुआ क्या होगा। हुआ ये होगा, शाहिद अफरीदी साहब गुजर रहे हैं वहां से, रास्ते में ये आ गए, इन्होंने कहा होगा ये ब्रिटिश यहूदी होंगे, तो obviously they would have known कि शाहिद अफरीदी कौन है, तो उन्होंने शाहिद अफरीदी को पकड़ लिया होगा। एंड ऑब्वियसली शाहिद अफरीदी को पकड़ लिया होगा, उन्होंने यही कहा होगा ना कि यार आप हमारे साथ फोटो खिंचवाएं, देखिए हम तो रिलीज द हॉस्टेजेस की बात कर रहे हैं, दैट्स व्हाट इट तो शाहिद अफरीदी की भी जो मॉरल कंपास है उसने यही कहा होगा हाँ इसमें क्या गलत बात है, हॉस्टेजेस ही है ना, मैं ये, मैं ये तो नहीं कह रहा कि फलस्तीन के लोग मरे, हॉस्टेजेस की बात हो रही है, तो ठीक है मैं तस्वीर खिंचवा देता हूँ। तो शाहिद अफरीदी ने तस्वीर तो खिंचवा ली, लेकिन उसको पता नहीं चला कि बाद में कैसे डंगर और खोते लोग बैठे हुए हैं जो शाहिद अफरीदी को इसलिए गाली गलौज कर रहे हैं कि भाई आप ने ये कैसे डिमांड कर ली कि जो निहत्थे यहूदी हैं उनको छोड़ दिया जाए, हैं? हम तो चाहते हैं कि यहूदियों को मारा जाए, हम तो चाहते हैं एक भी हॉस्टेज वापस ना आए। हॉस्टेज लेके गए थे तो फिर ही जंग शुरू हुई थी ना, ऐवें तो नहीं जंग शुरू हो गई थी। और अगर तुमने उसको जस्टिफाई करना तो फिर वो भी जस्टिफाई कर सकते हैं कि भाई हम तो अपने दिफा की जंग लड़ रहे हैं और हम तो हमास को मारने जाते हैं, बीच में दस पंद्रह फलस्तीनी भी मारे जाते हैं, हम क्या करें, दैट्स कॉल्ड जस्टिफिकेशन। तो ये इन लोगों का हाल है कि ये इतनी एक मॉरली बैंकरप्ट सोसाइटी है, ये पूरी साइड जो है ना, ये गजा के जो फलस्तीन और हमारे यहाँ पे लंडे के जो जो कम्युनिस्ट और ये लंडे के जो ह्यूमनिस्ट वगैरह बने हुए एथियस्ट वगैरह, उनकी भी मॉरल कंपास खराब है। इनके मुंह से एक दफा नहीं निकलता कि भाई जो हॉस्टेजेस ले गए उनका क्या कसूर है, ये उल्टा उसको जस्टिफाई कर रहे होते हैं। तो ये इन लोगों का हाल है, बेशरम लोग हैं और ये एक मॉरली बैंकरप्ट सोसाइटी है। तो जाहिर बात है जिस मुल्क में हर चीज खराब है <laughs> वहां पे आप कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। अभी एक वीडियो वायरल हुई है किस तरह एक ट्रक का एक्सीडेंट हुआ,
ये देख गाड़ी छोड़ के गया।
हुआ।
ये देखें जी, गाड़ी वाला गाड़ी छोड़ के गया कहीं और पीछे लोगों ने पूरी उसकी पूरा उसका डाला खाली कर दिया, बोतलों से भरा हुआ। चेक करें आप पाकिस्तानी अवाम जो है ना, इनकी ईमानदारी चेक करें।
अच्छा, वो बच्चे उठा उठा के ला रहे हैं, मतलब वो बच्चे चोरी कर रहे हैं। आप सोचो, उनको पता है कि उठा के ले जाओ यार, चोरी कर लो, मतलब इनको बताया गया है, सिखाया गया है ना, ये उसी माशरे में पले बड़े हैं, आपकी सोसाइटी ऐसी है। आप देखो बच्चे उठा उठा के भाग रहे हैं, चोरी। <laughs>
ये देखें पूरा खाली कर दिया, पूरी गाड़ी खाली कर दी है। ये देखें,
वाह जी वाह, चुको
ये देखें जी माशाल्लाह हमारे काम पाकिस्तानी को।
जरा इधर देखें जरा, ये साहब, ये मुआशरा ऐसा है, कम से कम लोग अपने बच्चों के सामने एक अच्छी एग्जाम्पल सेट करते हैं, यहाँ पे नहीं की जा रही। और अगेन ये कोई आटे की बोरी नहीं है, ये कोई ज़रूरी अशिया नहीं है, ये मुफ्त वंडी का माल है, कोका कोला स्प्राइट की बोतलें हैं, चुप के ला जाओ। एक
और ये भी वो है जो कहते हैं कि यहूदियों की है, फ्री में मिल रहा है तो कोई यहूदी नहीं देखेंगे, कोई इस्लाम नहीं देखेंगे, ले चलो भाई, चलो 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 घर में ले चलो। और बच्चे को बताइए, बच्चा क्या सीख रहा है? वो चोरी करना सीख रहा है। वो अपने बड़े को देख रहा है कि वो दूसरे की चीज बिना पैसे दिए चोरी करके ले जा रहा है, वो सीख रहा है बच्चा। और वो कल को यही कहेगा कि अरे ये तो सही बात है, हम कहाँ कुछ गलत कर रहे हैं, आप गलत कर रहे हैं, हमें रोक रहे हैं। तो सोचो,
मुझे पता है कि पाकिस्तानी हमारा माइंड कैसे चलता और गुर्बत के मुआशरों में ऐसी चीज़ें भी होती हैं, डेस्परेशन भी होती है ना। वो आई ऑलवेज बिलीव के anarchy is only two meals away. ये जो बड़े हम देखते हैं ना सिविलाइज लोग, वो भी ऐसे ही होते हैं कि अभी दो वक्त की रोटी, दो मील स्किप हो जाए ना, दो दिन खाना ना मिले, तो यही बड़े जो सोफिस्टिकेटेड लोग हैं ना, ये जानवर बन जाएंगे। I understand that. लेकिन ये कोका कोला से आपने अपना पेट नहीं भरना होता, लेकिन ये मुआशरा जो है, ये, ये मुआशरा नहीं है, हर जगह पे दो नंबरी की जाती है। ये वो लोग हैं, इनसे पूछेंगे ना, सारों से पूछेंगे यार हुकूमत बड़ी करप्ट है, खा जाते हैं सारे पैसे लोगों ने। आप भी तो वैसे ही हैं। और ये फोमो है बहुत ज्यादा, ये बहुत ज्यादा लोगों में ऐसा फोमो भी हो जाता है, जैसे वो जब अटैक करता है ना, जब कोई मॉब इकट्ठा होता है तो वो एक बंदा, एक बंदा पहला छोड़ता, तो बाकी सारे वो बहती गंगा में कहते हैं हम भी हाथ धो लें। तो यहाँ पे ये काम होता है। ये अभी हमने अमेरिका में भी देखा, वहां पे मोस्टली सियाह फाम की इस तरह की बहुत सारी।
मॉब अटैक से याद आया भाई, बधाई हो पाकिस्तानियों, बहुत बहुत बधाई, आपने अपने अचीवमेंट्स में एक और सितारा जो है वो जोड़ लिया है, आपके उसमें स्वात में जिंदा जला दिया है एक टूरिस्ट को जो शायद पंजाब से कहीं गया था वहां पर, और उस पर ब्लास्फेमी का आरोप लगा है। पुलिस पकड़ के ले गई थी उस बंदे को, भाई जब आरोप लगा, पंगे हुए, तो पुलिस पकड़ के ले गई, पुलिस ने उसको अपने पुलिस स्टेशन में बंद करके रखा था। भीड़ आई, पुलिस को एक तरफ किया, बैरक से उसको बंद किया हुआ था, उसको बाहर निकाला, जिंदा जला डाला। अब आप कहेंगे कि इसमें किसकी साजिश है भाई, क्यों कानून को अपना काम नहीं करने दिया गया? आपके आईन में ब्लास्फेमी का एक कानून मौजूद है ना, सी टू नाइन फाइव शायद कुछ ऐसा ही है, आपने कानून को काम क्यों नहीं करने दिया? मामला कोर्ट में जाता, उस पर गुनाह साबित होता, कानून के मुताबिक उसको फांसी चढ़ा दो, लेकिन उसको कानून के दायरे में करो, कानून बनाए आपके देश में। लेकिन फैसला तो भीड़ ने करना है, सबको बताना है कि सबसे बड़ा इस्लाम का वो क्या कहते हैं जो भी है, मैं ही हूं, मैं दिखाऊंगा। और उसके बाद आप कहते हो कि दुनिया भर में आपकी इमेज क्यों खराब होती है, दुनिया भर में आपको क्यों शक की निगाह से देखा जाता है, दुनिया भर में मुसलमानों की जो इमेज है वो क्यों आप खराब कर रहे हो। और ये सिर्फ पाकिस्तानी मुसलमान और बांग्लादेशी मुसलमान कर रहे हैं, ये एक आध इधर वाले। सऊदी अरबिया में ऐसी घटना क्यों नहीं होती कि ब्लास्फेमी के आरोप में किसी को वैसे लिंच कर दिया गया? यूएई में क्यों नहीं होती, टर्की में क्यों नहीं होती, कतर में क्यों नहीं होती, ओमान में क्यों नहीं होती, क्यों नहीं होती? पाकिस्तान और बांग्लादेश में ऐसी खबरें क्यों आती हैं? और तभी तो वो वाले चिढ़ते हैं आपसे कि ये मुसलमान नहीं है, ये हमारे इस्लाम को बदनाम कर रहे हैं। और इस वजह से भी आप इस्लामिक कंट्रीज में भी बैन हो रहे हो, समझे?
वीडियोस आती हैं कि अमेज़न के डिलीवरी ट्रक लूट लिया, वो एक उठता है सारे बीच में गाड़ियों से निकल निकल के लोग लूट रहे होते हैं। तो सोसाइटी का फुकदान है ये। Again I am not taking a, मैं कोई बड़ी कुछ सेल्फ राइटियस पोजीशन नहीं ले रहा। अगेन डेस्परेट टाइम्स में लोग डेस्परेट हो जाते हैं, आई जेन्युइनली बिलीव दैट, लेकिन एक स्ट्रगल की जा रही होती है। अभी मुझे लाख डॉलर भरा हुआ ब्रीफकेस मिल जाएगा ना, मेरा दिल करेगा जरूर कि अगर कोई नहीं देख रहा तो उठा लूं, लेकिन फिर चूंकि मुझे इतनी जरूरत नहीं है, हाँ लाख डॉलर मुफ्त में मिले किसी को कोई भी उठा ले <laughs> ऐसी बात नहीं है कि मुझे बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है आ रहा है तो आ रहा है, लेकिन मैं फिर भी आपको बता रहा हूँ मैं पुलिस को दे दूंगा। Fair enough, you could argue कि मुझे कोई खाने के लाले नहीं पड़े हुए। इस बंदे को ये जितने लोग उठा रहे हैं इन्होंने पेप्सियों से अपनी प्यास नहीं बुझानी, कोका कोला से। ये मॉरल कंपस इनकी बिल्कुल तबाह हो चुकी हुई है। और यही हाल पूरे ये पाकिस्तान की अक्रॉस द सोसाइटी हर जगह पे ऊपर से लेकर नीचे तक है। तो आपने इन लोगों से तवक्का कर दी है कि ये इसराइल हमास का जो फटा चल रहा है इस पे आप देखें कि हाँ भाई सीज फायर भी करो, गजा के लोगों को बच्चों का कत्लेआम भी रोको, जो बम गिरता है जरा इसको भी खत्म करो, और जो हॉस्टेजेस है इनको भी रिलीज करो। लेकिन ये नहीं करेंगे, ये कहेंगे नहीं नहीं उनको उनको मार दो क्योंकि जुल्म कर रहे हैं पचहत्तर साल से, लेकिन हमारे बच्चों को ना मारो, जेनोसाइड हो गया, जीनोसाइड हो गया। ये आबे का आवा बिगड़ा हुआ है, खराब है इस मुल्क का हर चीज, और वो नजर आती है। And again as I said, I am hundred percent, hundred percent तो नहीं आप कह सकते, I am ninety percent certain कि अफरीदी को सब पता था ये क्या हो रहा। उन्होंने प्लाकार्ड्स भी देखे, उन्होंने उन्होंने कहा हाँ एक रीजनेबल पोजीशन है, मैं कोई गजा में बंदों के मरने की बात तो नहीं कर रहा, ठीक है फोटो खिंचवा लेता हूँ। लेकिन जब देखा उन्होंने कि बैकलैश इतना आया, ये फाइव पिलर्स वगैरह, इन्होंने प्रोपेगेंडा खूब किया, तो उसने एक स्टेटमेंट दे दी, उसने मुझे तो पता नहीं चला, मैंने तो फैन के साथ फोटो लाई। तो एनीवे, उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, उसके साथ लाइक करें, शेयर करें, नीचे comment से अपने।
तो दोस्तों वीडियो हो गया खत्म। चलिए इजराइल गाजा पे बाद में आता हूं मैं, पहले आता हूं कि ये जो बच्चे लूट रहे थे, ऐसा नहीं है कि हमारे यहां ऐसे लोग नहीं है, ऐसे लोग हमारे यहां भी हैं।
ऐसी कम्युनिटीज हमारे यहाँ भी है जो ये काम करती है, कोई ट्रक पलट गया, जाओ लूट लो लूट लो लूट लो लूट लो। लेकिन ऐसे लोगों की संख्या थोड़ी कम है, पाकिस्तान में थोड़ी ज़्यादा है। और उसकी जो वजह बताई हारिस भाई ने कि भाई जब पेट में रोटी नहीं होगी और लोग तरस रहे होंगे, महंगाई होगी, तो यही होता है। खैर ठीक है, लेकिन हाँ, अगर एक सुलझा हुआ बाप होगा तो वो अपने बच्चे के सामने कभी चोरी नहीं करेगा, वरना बच्चा उसका चोर हो जाएगा, कल को अपने ही बाप की जेब मारेगा, इसकी गारंटी है। दूसरी बात, मैं आपको एक किस्सा सुनाता हूँ। आज से करीब 20 साल पहले, तब मैं नया नया मैंने अपनी जॉब शुरू की थी और एक खबर आई हमारे पास। तो मेरे जो सीनियर थे उन्होंने कहा कि यार ये बड़ी अच्छी खबर आई है, ज़रा इसको बनाओ यार इस खबर को। खबर पता है क्या थी? नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर एक ऑटो ड्राइवर, उसमें किसी का बैग छूट गया, किसी को उसने स्टेशन छोड़ा होगा, उसका बैग छूट गया। जब उसने बैग खोला तो देखा कि उसमें सोने के गहने हैं। आज से 20 साल पहले की बात है, उस समय उस सोने के गहनों की कीमत जो थी वो 10 से 12 लाख रुपए थी। 10 लाख रुपए के गहने थे, सोचिए। और उस ऑटो ड्राइवर ने, वो गया, ऑटो ड्राइवर था, सोचो आप उस समय कितनी कमाई होती होगी ऑटो ड्राइवर्स की। वो गया पुलिस स्टेशन में, उसने जमा कराया अपने सामने, उसमें एक नंबर मिला, फोन नंबर मिला, उसको फोन किया, वो बंदा आया, वो लेके गया। वो शायद बेटी की शादी थी या बहन की शादी थी, उसके लिए वो गहने खरीद कर लेके जा रहा था। वो रोने लगा था बंदा, बोला कि मैं तो सोच भी नहीं सकता था, मैं तो ट्रेन में जब बैठ गया, जब मुझे याद आया मैं वापस आया और मैं तब से भटक रहा हूँ, और मैं बैठ के रो रहा था कि मैंने क्या किया, मैंने अपनी बहन की, बहन ही थी शायद, हाँ, कि सारे गहने मैंने गुम कर दिए, लेकिन आप मुझे भगवान की तरफ मिले हो, आपने वापस। आप सोचो कि उस ऑटो ड्राइवर की ईमानदारी आप सोच सकते हो। 10-12 लाख के गहने इस वक्त पता है वो कितने के गहने होते हैं? कम से कम 2 करोड़ के गहने होते हैं, जो सोने की कीमत उस वक्त थी और जो आज है, 2 करोड़ के गहने होते हैं वो। और उस ऑटो ड्राइवर ने वो वापस किया। तो यह है ईमानदारी। अब जहां जहां इस खबर हमने बनाया, अब न्यूज, बाकी न्यूज चैनल्स में चली, अखबारों में चली, मैगजीन्स में छपी, आप सोचो उसका क्या इंपैक्ट पड़ा हमारी सोसाइटी पर। लोगों ने सीखा, किया। अरे मैं कहता हूं कि अगर 1000 बंदों ने भी इस घटना से प्रेरित होकर खुद को ईमानदार कर लिया और ऐसी चीजें की, आप सोचो कितना बड़ा बदलाव है ये। खैर, अब आता हूं इजराइल गाजा पर। मैं एडिटर साहब को कहूंगा कि कुछ भी मेरे करने से पहले एक नई क्लिप मैंने उनको भेजी है, जो शब्बर जैदी हैं, उन्होंने इस पूरे मामले और मुस्लिम्स और फलस्तीन और गाजा इस पर उन्होंने बोला है। पाकिस्तानी हैं, अलीट आते हैं, पा, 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 पाकिस्तानी अलीट में आते हैं। क्या वो कह रहे हैं पहले वो सुन लीजिए।
तो पहले तो आप गज़ा से मुसलमानों को निकाल दें, इस कॉन्सेप्ट से मुसलमान को निकाल दें कि गज़ा का मसला मुसलमान का मसला है। पहली बात, गज़ा का मसला मुसलमान का मसला नहीं है। अगर मुसलमान का मसला हुआ तो मुसलमान उनके गले पे छुरी फेर देंगे, ये मुसलमानों की रिवायत है।
अब आप सोच रहे हैं कि मुस्लिम साहब जो कहते हैं ना हर तरफ मुस्लिम, नहीं फिलिस्तीन में ये हो रहा है, हर मुसलमान ये कहता है, आपको चूरन दिया जाता है और आप उस चूरन को खा रहे हैं, आप उसके पीछे की सच्चाई को नहीं जानते, नहीं समझते। कोई मतलब नहीं है मुसलमानों को फिलिस्तीन के मुसलमानों से।
और ना फिलिस्तीनी मुसलमानों को मतलब है दुनिया के मुसलमानों से, उन्हें सिर्फ पैसा चाहिए। तो वैसे ही, और ये मैं नहीं बोल रहा, ये आपके यहां के बंदे बोल रहे हैं भाई, पाकिस्तानी मुसलमानों, आपके यहां का बंदा बोल रहा है, पढ़ा लिखा, अनुभवी, एफबीआर का डायरेक्टर रह चुका है, चेयरमैन रह चुका है बंदा, मतलब जो पाकिस्तान को कंट्रोल करने वालों में ये भी शामिल, वो बंदा ये बोल रहा है। तो जो ये हाय फिलिस्तीन हाय फिलिस्तीन और हाय मुसलमान हाय मुसलमान करते हैं, घंटे का फिलिस्तीन और घंटे का मुसलमान, सब अपना अपना फायदा देखते हैं। आप सिर्फ बेवकूफ बन रहे हैं, आपको इमोशनली ब्लैकमेल करके आपको बेवकूफ बनाया जाता है, और कुछ लोग मलाई खा रहे हैं इसकी, फिलिस्तीन के नाम वाली मलाई, फिलिस्तीन में हो रहे मुसलमानों पर जुल्म वाली मलाई। वरना पाकिस्तान अब तक अपनी सेना भेज चुका होता, सऊदी अरब अपनी सेनाएं भेज चुका होता, यूएई सेनाएं भेज चुका होता, जितने मुसलमान कंट्री है सब सेनाएं भेज चुके होते। न सेना भेजा होता तो कम से कम दूसरों को ही भेज रहे होते कि जाओ लड़ो। कभी खबर आपने ऐसी सुनी? और ना सुनेंगे आप, सिर्फ बयान आते हैं, लेकिन तब भी आप लोगों की बुद्धि पर, बैल बुद्धि से निकलते नहीं आप। खैर, तो आपको समझना पड़ेगा, शाहिद अफरीदी बेचारे फंस गए। और आ, मुझे तो लगता है कि यार शाहिद अफरीदी को अंग्रेजी पढ़नी नहीं आती, वो पढ़ ही नहीं पाया होगा कि उस पर क्या लिखा है, और फंस गया तो जाहिर सी बात है पता चले कि इसके खिलाफ भी कहीं, इसको तो पीएम बनना है पाकिस्तान का, शाहिद अफरीदी को पता ही नहीं आप लोगों को, शाहिद अफरीदी को पाकिस्तान का पीएम बनना है। तो सामने वालों ने, पीटीआई वालों ने और उसको भड़का दिया, और लो झेलो। आप क्या कहते हैं इस पूरी खबर पर? अपनी राय जरूर comment में दीजिए। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।